जय श्री कृष्णा। मैं अंशु शर्मा दिशा चैनल की ओर से आप सबका स्वागत करती हूँ। आज हम बात करेंगे ग्रहण के बारे में। हम आपको ये बताएंगे कि ग्रहण का और ज्योतिष का क्या संबंध है। जैसे ही ग्रहण आने वाले होते हैं, कई सारी भविष्यवाणियाँ सुनाई देने लगती हैं कि इस राशि के ऊपर ये प्रभाव है, इस राशि के ऊपर ये प्रभाव पड़ेगा। तो वो सब बातों में कितनी सच्चाई है, ये सब कहाँ तक सच है, कितना झूठ है, इस बारे में भी आज हम आपको जानकारी देंगे। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे सब्सक्राइब बटन पे क्लिक करें, जिससे आगे भी आपको ऐसी ज्ञानवर्धक जानकारियाँ मिलती रहें। तो आइए सबसे पहले देखते हैं वैज्ञानिक दृष्टिकोण से ग्रहण का क्या महत्व है। खगोल विज्ञान की गणना के आधार पर 18 वर्ष 18 दिन की समय सीमा के अंदर टोटल 41 सूर्य ग्रहण और 29 चंद्र ग्रहण होने चाहिए। हर वर्ष में इनकी संख्या कितनी होगी ये निश्चित होना जरूरी नहीं है, लेकिन लगभग एक वर्ष में 5 सूर्य ग्रहण और 2 चंद्र ग्रहण हो सकते हैं। इसलिए इन दिनों ये जो चर्चा हो रही है ग्रहण को लेकर कि एक साल में 6 ग्रहण पड़ने वाले हैं तो सब सर्वनाश हो जाएगा, ऐसी कुछ स्थिति नहीं है। ये 7 तक हो सकते हैं। अब हम आपको बताते हैं कि ग्रहण का और ज्योतिष का क्या संबंध है। ग्रहण के बारे में ज्योतिष से संबंधित लोग जो बातें कहते हैं उनमें कितनी सत्यता है। कई बार ज्योतिष में चीज़ों को बहुत बढ़ा चढ़ा के बोल दिया जाता है। जैसे कि इन दिनों आप एक बात और सुन रहे होंगे कि इस ग्रहण के लिए का प्रभाव इसलिए बहुत खतरनाक हो सकता है क्योंकि 6 ग्रह वक्री चल रहे हैं। अगर देखा जाए तो 2 ग्रह तो हमेशा वक्री रहते हैं, राहु और केतु हमेशा वक्री रहते हैं। और अगर इस समय 4 ग्रह वक्री हैं तो उनका बहुत ज़्यादा ग्रहण पे कोई प्रभाव नहीं पड़ना चाहिए। तो इन बातों को बहुत डरा के लोगों तक पहुंचाना अच्छी बात नहीं कही जा सकती है, क्योंकि वैज्ञानिकों का भी कहना है कि ग्रहण की जो टोटल प्रक्रिया होती है, मतलब ग्रहण को घटित होने में टोटल 11 मिनट लगते हैं। तो आप खुद बताएं कि 11 मिनट में कितनी जल्दी किस ग्रह पे क्या प्रभाव पड़ सकता है। तो इसलिए ये बात कहना कि ग्रहण का इस राशि पे प्रभाव पड़ेगा और इस राशि पे नहीं पड़ेगा, तो इस बात को मानना सही नहीं है। जिस तरह इन दिनों कोरोना बीमारी का प्रकोप देखा जा रहा है, उसमें भी कुछ ज्योतिष कहते हैं कि इस राशि पे ये है, इस राशि पे ऐसा है, उसके बारे में भी तमाम भविष्यवाणियाँ की जा रही हैं। लेकिन आप ही बताएं, क्या कोरोना वायरस का इन्फेक्शन राशि को देखकर आएगा? क्या वो ये देखेगा कि मेष राशि का व्यक्ति है तो मुझे नहीं जाना है, या कर्क राशि का व्यक्ति है तो मुझे इसके पास जाना है?
जब कोई चीज़ पूरे वायुमंडल में व्याप्त है, उसका प्रभाव हर किसी पे हो सकता है। वो निर्भर करता है कि व्यक्ति की अपनी क्षमता कितनी है या उसने कौन सी प्रिकॉशन लिए हुए हैं, कौन सी उसने सुरक्षा का पालन किया हुआ है जिसकी वजह से वह इनके प्रकोप से बच सकता है। ज्योतिष ज्ञान के आधार पर ये कहा जा सकता है कि सूर्य ग्रहण का और चंद्र ग्रहण का व्यक्तियों पर प्रभाव पड़ता है, जो कि सामान्य रूप से होता है। सूर्य ग्रहण का प्रभाव व्यक्ति के देह पर होता है, मतलब तन से संबंधित चीज़ों पर पड़ता है, क्योंकि सूर्य हमारे देह का कारक है। और चंद्र ग्रहण का प्रभाव हमारे मन पर पड़ता है, क्योंकि चंद्रमा मन का कारक है। लेकिन यह प्रभाव सभी के लिए एक सा होता है। तो हम यह कह सकते हैं कि ज्योतिष का सूर्य ग्रहण और चंद्र ग्रहण से संबंध है, लेकिन ऐसी कोई स्थितियां नहीं पैदा होती हैं जितना कि लोगों को डराया जाता है कि चंद्र ग्रहण या सूर्य ग्रहण के दौरान आपके साथ ऐसा हो जाएगा। चंद्र ग्रहण और सूर्य ग्रहण पूरे वायुमंडल के लिए एक प्रक्रिया है, इसलिए इसका प्रभाव हर किसी चीज़ पर पड़ता है। अगर पड़ेगा तो सब पर पड़ेगा। इसलिए सूर्य ग्रहण और चंद्र ग्रहण से डरने की आवश्यकता नहीं है। कुछ रक्षात्मक कदम उठाकर हम सुरक्षित रह सकते हैं। उम्मीद है आपको हमारी ये जानकारी अच्छी लगी होगी। आगे भी हम इसी तरह ज्ञानवर्धक चीज़ें आप तक पहुंचाते रहेंगे। धन्यवाद। जय श्री कृष्णा।